यो, what's up guys, कैसे आपसे भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो आज हम लोग दुबारा से के लिए जा रहे हैं, GDF5, तो जैसा कि आपसे भी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में, हम लोगों ने diamond casino को bomb लगा के पूरा blast कर दिया था, और साथ ही, अपने सबसे बड़े दुश्मन और होग जादा मुश्किल है, क्योंकि इसकी security ने हमें चारों तरफ से घेर लिया है, बटा वो बत अलग है कि वो लोग हमें घुसके मार नहीं रहे, क्योंकि उन्हें एच्छे से मालूम है, अगर उन लोग उन्हें मारने की कोशिश करी, तो हम लोग भी उनके boss Duggan को मार डाल लेंगे, फिलाल हम लोग यहां पर जादा देर तक टिके नहीं रह सकते, क्योंकि इसकी यह वाली आर्मी तो भले ही कमचोर है, बट इसकी जो नौर्थ हैंग्टन वाली आर्मी है, वो यहां पोच गई, तो तो भाई अपना मरना confirm है, इसलिए हमें जल्दी-जल्दी यहां मना रहा है यहां से निकलने का, तो मुझे पता करना होगा न, आकिरकार वो प्लैन है क्या, बाकि एक बार यह आप लोग ना, इसका घर देखो भाई, मतला पूरा बेस्मेंट, वेस्मेंट में इसने इतना कुछ बना रखा है, और यह इतने टाइम से यहीं पर रह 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 कि यहां पर पार्टी करता होगा, फिलाल अभी मैं आपको आगे चल कर दिखाता हूँ, यही वाला रूम है, जहां पर हमने डगगन बॉस को पकड़ के बिठा रहा है, इधर भी इसकी काफी सिक्योरिटी थी, अगर मैं नीचे गन लेकर नहीं आता, तो यह हमें मार डालते हेलो, यह डगगन बॉस काँ चला गया है, हमने इसको लास टाइम यही तो पकड़ा था, लेस्टर भी मुझे कही नजर नहीं आ रहा है, वेट, एक बारी में किसी और रूम में चल के चेक कर लेता हूँ, हो सकता है, लेस्टर उससे किसी दूसरे रूम में लेकर चला गया ह फिलाल राइट साइड में तो वाश रूम है, एक ये वाला रूम है, जो कि मैंने चेक नहीं करा था, और डगगन बॉस को लेस्टर यहीं पर लेकर आ है, बाग एक बारी आप लोग इसकी हालत देखो क्या हो चुकी है, लेस्टर तो अपना यहाँ पर प्लान वगरा बना है कि मैं यहाँ से कैसे बाहर निकलना चाहिए, बट मुझे इसके उपर ना बहुत जादा घुसार है, और राइट गाइस, तो अभी ना मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है, और लेस्टर कह रहा है कि अभी ना अपना सबसे पहला टास्क यही है, कि हमें डगगन बर बर के मारूं लेकि लेस्टर ने मुझे इसे मारने के लिए मना करें क्योंकि बाइचंस यह मर गया, तो फिर इसका सारगा सारा पैसा भाई धरा रह जाएगा, वो बात सिर्फ इसी को मालू है, क्योंकि तो इससे पूछना जरूरी है, फिलाल अभी मुझे यहां से बाह बाहर निकलना ही होगा, वरना बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉल्म हो जाएगी, और वेट, मेरे निकलने से पहले शायद इन लोग को मालूम पड़के कि मैं यहां से बाहर आने वाला हूँ, बड़ दिक्कत किस बात की, आपने पास कुछ बॉम है, जो कि मैं इनके ओपर पीछे डालके ब्लास्ट कर दूँगा, तो आदे से जादा यह लोग तो ऐसी मारे जाएगे, और गाइस अभी न मुझे यहां तो यहां से भागना पड़ेगा, यहां से धीरे धीरे आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सामने से काफी सारे लोग आते जा रहे हैं, एक ब मुझे यहां से अंदर भागना चाहिए, सारे बॉम ब्लास्ट कर दूँगा, तो बहुत जादा गलत तभाई हो सकती है, बाकि एक बंदा सामने ऐसे आ रहा था, इसको भी मैंने मार दिया है, और अभी मुझे यहां पर कोई नहीं नजर आ रहा, वेट, कोई तो जाड़ी क बीचे से छुपके मुझे मानने कोशिश कर रहा है, वेट, यह बुलेट प्रूफ ग्लास है, सारे डगगन के घर के, तो इस पार तो मैं नहीं जा सकता, बाकि उत्तीरी, बहार बहुत जादे लोग है, वेट, बॉम डाल देता हूं भाई, इसी से कुछ नो कुछ होने वाल इतनी किसमत खराब है कि मैं कुछ भी करके उस तक नहीं पोच पा रहा हूं, क्योंकि मैं जैसे यहां से बाहर निकलूँगा न, यह लोग मुझे बहुत बुरी तरह मार डालेंगे, फिलाल यह जो बुलेट प्रूफ डोर्स है न, इसका फायदा उठाके मैंने इनके काफी सारे बोडी गाट्स को मार दिया है, एक यह वाला गेट है, बट सामने मुझे अपनी कार नजर ने आ रहे, अपनी कार इस वाले गेट के इधर तो खेर किचन की विंडो है, मुझे अगर उस तक पहुचना है न, तो मैं इस वाले डोर के तुरू बाहर हो सकता हूं, इसका यह वहां केसे मार रहा था, लेट्स को, यह काफी जदा सही हुआ है, एक बारी बाहर निकलने से पहले न, मैंने काफी सारे जो बोम प्लांट करें, इन सभी को ब्लास्ट कर दे थे, अभी जितने बंदे मिर साब से, शायद मारे जा चुके होंगे, लेट्स को, मैं अपनी अपनी गाड़ी में बिल्कुल भी डैमेज नहीं पहुचा है, थोड़ा बहुत दुहां इसमें से निकल थो रहा है, मुझे अपनी गाड़ी नहीं से सीधा पीछे की तरफ निकल ले चाहिए, अभी भी सामने कुछ कुछ लोगा है, जो कि मुझे मारने में लगे, जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं यहां पर खड़े करता हूँ, लेस्टर को कॉल करके फड़ा फट से बाहर बुला लेता हूँ, अल्ड्राइट गाइस, तो अभी ना फिलाल मैंने जल्दी से लेस्टर को कॉल करके बोल दिया है कि वो बाहर आ जाए, और वो फड़ा फट से बोस को आगे वाली सीट पे अपने साथ बिठा लिया है, और लेस्टर को पीछे वाली सीट पे यह मिनी गन दे के बिठा दिया है, अभी जल्दी सेना में बैक साइट से यहां से निकल लेना ची और विट, भाई साब, यह क्या हो रख है बैक साइट पे, एक से अगे अपन नहीं हुआ, शायद से वो लोग अभी भी हमारे पीछे आ रहे हैं, बट कोई नहीं, लेस्टर है हमारा साथ देने करें, जो कोई भी आएगा, लेस्टर से दो मिन में बढ़ार डालेगा, बाकि यार सब लोग अपनी गाड़ी साइट रिटालो, यह गाड़ी इतनी डेंज लेकर चलते हैं, जहां पर कोई भी आता चाता ना हो, और फिर पड़ा फट लेस्टर से पूस्ते हैं, कि अभी हमें किस लोकेशन पर जाना चाहिए, जुपने के लिए, और राइट गाइस, तो भी ना फिलाल लेस्टर कह रहा है, कि हमें अपने लोग साइट वाले सीक्रि अब आप लोग सोच रहे हों कि यार, डगगन बॉस ने जो हरकत करी है, ऐसे तो मार देना चाहिए, लेकिन नहीं, इसको सेफ क्यों रखना है, उसका रीजन मैं आपको अभी आगी चल के बताने वाला हूँ, खेर आप लोग को याद ही होगा वैसे, अपना जो दोस, ओ वे देने वाला है, तो बस हमें उसके पास डगगन बॉस को जिंदा, अभी मतलब कुछ भी हो जाए, बस डगगन बॉस मरना नहीं चाहिए, तो इसलिए, एकदम सेफली मैं इसको वहाँ पर लेकर जाने वाला हूँ, अगर रेलवे ट्रैक के थू चलेंगे, तो हमें ट्रेन से खतरा है, बाकि मुझे नहीं लगता है, यहाँ पर कोई हमें ध्यान देने वाला है, और दाइस शाथ से आप लोगों ने एक चिस नोटिस नहीं करी होगी, बड़ वेट, मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो अपनी कार है, यह पूरी बुलेट प्रूफ है, बड़ उनके व ग्लास भी पूरा चटका दिया था, अगर यह टूटता ना, तो लेस्टर के सीधा गोलियां पड़ती, और हो सकता था कि लेस्टर भी डाउन हो जाता, पर हाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ हम लोग से निकल के, डगगन बोस भी सेफ है, मैं भी सेफ हूँ, लेस्टर भी वालो गाइस, फाइनिली मैं ये लोस एंटोस की पतली पतली गलियों से अपनी गाड़ी भगाता हुआ, लेस्टर के सीक्रेट बेस पे पहुचने वाला हूँ, और ये चीज़ देखके आप लोग पहरान हो जाओगे, कि मैं एक यह सी जगह से इस गाड़ी को लेकर आया फाइनिली हम लोग पहुच पारें, लेस्टर भाई, सर बचायो सर बढ़ जागा, बहुत गंदे वाला वेड, मैं अराम से निकालूगा, लेस्टर का सर नहीं भीड़ना ची ओपर, वो विचारा हमारे सीक्योरिटी के लिए उपर चटके बैठा हुआ है, लेस्ट को, अभ इपने पास आसे से डिवाइस, हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, बटा, फाइनिली हम लोग यहां पर पहुच चोके हैं, जल्दी से अपनी गाड़ी को यहां पर लगाना है, और मुझे गाड़ी भी छुपानी पड़ेगी, या तो ब्लास्ट करनी पड़ेगी, फिलाल के लि जल्दी से अपर निगले, इदर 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 हां, मेरे पीछे पीछे आजा बस फड़ा फट उपर चल, उपर नहीं चलेगा ना इदर आती दीरे चलके दिखाएगा, इतना तो मारा भी नहीं जितनी चलके दिखा रहा है, इतना नहीं उठेगा भी एक और पड़ेगा, आइनली हम लोग इसे अपने सीक्रेट बंकर में लेकर आ चुके हैं, घूम के का देख रहा है, जल्दी नीचे चल, तेरी भाई एक घूसा मारा, चार सीड़ी, चार नीकुछ जादा ही सीड़ी नीचे आगे गिर चुका है, फड़ा फट फड़ा फट अंदर चलो ब्रो, इसे की तैसी पीछे कहां भाग रहा है, इसको पता चल चुका है, अभी हम लोग इसको बहुत गलत जगह पे लेकर आ चुके हैं, तो बारा उटके अक्टिंग नीकरनी ठीक है, अब चुप चाप यहीं पर बैट, अभी लेस्टर को बुलाते हैं, वो चिस इसकी तैसी तो चलो गाईस, अभी ना फिलाल लेस्टर ने डगण बॉस की कुटाई का पूरा इंतजाम कर लिया है, इसने ये पता है नी क्या बैक साइड में कुछ गरम होने के लिए लगा रहा है, अपने हाथ में रेंच लिया हुआ है, और सबसे डेंजरस चीज, ये जो वायर है न कुट कर लेगा, अभी हमें सबसे पहले अपनी दोस्त को, मेंस जिसके लिए हमने डगण बॉस को पकड़ा है, और डामन कसीनो फोड़ा है, उसी ने हमें बोला था कि डगण बॉस को पकड़ने के बाद वो हमें मूँ मांगी रकम देगा, तो उसको जल्दी से कॉल करके ब कि हमें जितना पैसा चाहिए, इसने बोला था हमें उतना पैसा ला कर देगा, तो इसने हमसे टाइम मांगा है, शाम के आठ बजे तक का, तो जैसी आठ बजेंगे, वैसी हम लोग इसके पास जाने वाले हैं, डगण बॉस को लेकर बठा, आठ बजे तक हमें डगण बॉस क बस जिन्दा रखना है क्योंकि अगर यह मरा ना तो फिर वो हमें इस बात के पैसे नहीं देने वाला है तो बस अभी बस डगन बहुत जिन्दा रहे कि कहीं खुद को ना मार ले और लेस्टर को भी मैं समझा देता हूं कि उसने बोला है डगन बहुत उसे जिन्दा ही है क्योंकि यह कह रहा है कि जितना भी पैसा कमाता था ना यह सारा का सारा अपनी सिक्योरिटी के उपर लगा दिया करता था अपनी सेफटी के लिए मतलब इसने कुछ भी पैसा सेव नहीं करा बस हमेशा है टैंक्स बड़े-बड़े वेपन बड़े-बड़े जेट प्लेन इन सब में खरीदने में वेस्ट कर दिया बढ़ हाँ एक चीज़ ऐसी है इसकी जो कि हमें बहुत ज़्यादा फायदे मिले जा सकती है मेंस ये कह रहा है कि इसके पास एक माइशाफ्ट है जहां से ये गोल्ड माइन करता है और इसका सारा पैसा वहीं से आता है अभी भी त जल्दी से जाके देख क्या हो अकिरकार ये सच बोल रहा है या फिर जूट बोल रहा है लोकेशन लेस्टर ने हमें दे दिया है काफी ज़्यादा अजीब सी जगह पर है इसकी माइनशाफ्ट मुझे तो इतना पता था कि ऐसे अंडर ग्राउंड होती है बहुत ज़्याद पार भी ले तो वह भी बहुत बड़ी प्रोब्लम है अपने लिए फिलाल ये जो बाइक है कि सीडियों से काफी ज्यादा मस तरीके से उतरते हैं मुझे तो ऐसा लगता है कि रोट के लिए नहीं सीडी के लिए हैं वैसे हाँ ये सची में उफ्रोडिंग वाली बाइक है ल लोटरी वाली बात हो जाएगी क्योंकि वहां से हमेशा हमें गोल्ड आता ही रहेगा लेट्स को जल्दी से पहुचते हैं तो अभी फिलाल में अपनी बाइक लिकर डगगन बॉस की दी हुई लोकेशन पे पहुचने वाला हूं और अभी हमें मालूम पढ़ जाएगा कि आ यह आप माउंटेंस देख पा रहे हो यह यहां पर मुझे लगता नहीं कि यार माइनशाफ्ट होगी बट विट इधर यह माउंटेंशाथ से कट हो रहे हैं पर यह तो शाथ से रास्ता बनाने के लिए कट करें होंगे पता है नियार क्या है फिलाल यह जो बाइक आप यहां पर एक सही में माइनशाफ्ट है एक गेट गया हूँ है मुझे नहीं बता यह माइनशाफ्ट का गेट है या फिर क्या है बठा वहां पर कुछ सिक्योरिटी गाट्स है मुझे एक मिनिट रूख जा मुझे इन अपनी बाइक पहले ऊपर लेकर चलना चाहिए अराम से यहां से मैं एक बारी दूर से देखता हूँ आकिरकार क्या हो सी रहे यहां डगण बोस सच बोल रहा है या नी उसकी हालत कराब है उसे पता है जुट बोलेगा तो मारा जाएगा फिलाल अभी चुप चाप से चलके देखता हूँ मेरे पास स्नाइपर है जिसके अंदर आज मैं यहां पर आया हूँ और डगण बोस ने हमें एकदम सही लोकेशन दिया है और सब कुछ एकदम सच बोला है यहीं से कार्ट बाहर आएंगी शायद से विट इसने तेरी भाई यह कितने जादा डेंजरा से इन्होंने मुझे देख भी लिया इतनी चल दी बट वेट एक दू को तो मैंने मार दिया है शायद से एक बंदा वहाँ पर और बचा हुआ है बाई यह कितने जौदा फास्त है मैं बस निकला ही था और इन्होंने मुझे दीख भी लिया बाकि यहां पर एक बंदा जो कि मेरे को मारने के लिए लगा हुआ है निकल दे रही है इसके फट से एपनी बाई को यहां से नीचे कुदा देते हैं और जल्दी से चलते है सीधा माई साफ्ट के अंदर बर रेट लेट लेट सो अभी फटसे हम लग चलते हैं माईınız के अनदर मेरे लेट देखते है क्या आकरकार यहां पर गोल्ड सही में है या-फर नहीं फिलाल यह जो gate है यह लोको रखा है this property is close to the public wait इसका मेरे पास एक मस्जगाड है ना यह bomb कब काम आएंगे let's go मैं फटाफट से इस वाले gate के उपर यह bomb अराम से लगा देता हूँ और अभी जल्दी से चलके ना अपनी bike में बैठते हैं पीछे और थोड़ा सा थोड़ा सा बैक साइड पर चलते हैं क्योंकि अभी मुझे बिल्कुल भी भी मरने का शोक नहीं है अराम से अपनी bike में आपर खड़ी करता हूँ ताकि bike को भी कोई damage ना पोचे cover ले लेते हैं और जल्दी से इस mine shaft के gate को blast कर देते हैं let's go gate open हो चुका है पाई अंदर साही में बहुत ज़्यादा अंधेरा है पता नहीं अंदर कुछ बंदे है या फिर नहीं फिलाल अभी मैं अंदर आ चुका हूँ मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा but wait bike की headlight on कर लेते हैं अब मुझे सब कुछ नजर आ रहा है कोई ज़्यादा दिक्कत लेने वाली बात नहीं है और bike का जो sound है ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा गोंज रहा है hello कोई है बिटा कोई है तो बता दो सीधा मुझे बॉम फैक्क के मारूगा वरना फिलाल मुझे यहाँ पर कोई भी नजर नहीं आ रहा मुझे यहाँ पर gold होड़ना है क्योंकि डगगन बोस ने कहा है इस माईशाफ के थूँ उसके पास सारा gold आता है यहाँ पर अभी दो रास्ते है एक right जा रहा है एक left जा रहा है खत्ता होने का ओए हेड़ाइट कैसे बंद होई यहाँ कोई भाई बुरी आतमा का साया तो नहीं है अपने आप एड़ाइट बंद होगी बर ठीक है मैंने वापिस ओन कर लिए जैसी मैं आगया आपने आप एड़ाइट बंद होगी थी फिलाल अभी मैं काफी जदा आगे आ चुक हूँ एक सिकिन यहाँ पर एक रास्ता ओर जा रहा है वेट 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 यहाँ पर एक रास्ता सामने जा रहा है एक रास्ता राइट में जा रहा है इससे पहले भी एक रास्ता राइट में क्या था यहाँ पर तो एक म यहां से मुझे कुछ अजीब सी आवाज आ रही है फिलाल सबसे पहले मैं तोड़ निकाल लेता हूं क्योंकि यहां पर बहुत जादा अंधेर है और मुझे कुछ भी नजर नहीं आ रहा है मुझे समय नहीं आ रहा कि मुझे इस वाले रास्ते पर जाना चाहिए या फर नहीं बारो साल पुरानी है वैसे सामने मुझे डरने की जरूत नहीं है यहां पर तो यह नॉर्मल वर्कर्स हैं जो कि बिचारे अपना काम पे लगे में इस माइशाफ्ट को और भी जादा खोदने में और और गुल्ड माइन करने में भाई-भाई-भाई-वेट मुझे नहीं प रहता है फिलाल अभी जल्दी से अपनी बाइक लेकर अंदर चलते हैं और तेरी वेट यह दिखो काईशा में क्या मिला यहां पर आसली खजाना आगे गेट है जहां से समान आ रहा है और यह सारे के सारे गोल्ड और जो की इसके उपर लोड़ होकर आ रहे हैं मेंस यह सारा आपने को बहुत जादा बढ़िया चीज अभी मिल चुकी है लाइट जलाओ भाई बाइक की अभी बाइक मोड थे हैं सीधा चलते हैं लेस्टर के पास हम लोग अभी इनको कुछ नहीं कहने वाले क्योंकि यह तो यहां के वरकर्स हैं यह पूरी की पूरी टैनल पूरी बॉस के सिक्यॉर्टी गार्ड्स पैठे हों जो कि मुझे पकड़ ले वैसे भी जगह काफी जादा हॉरर सी है पता नहीं मेरी बाइक की हेडलाइट अपने आप कैसे बंदो यह भी दो बारी तो मैं बिल्कुल रिस्क नहीं लेने वाला विलाल किसी एक और बंदे को अपन अपने को इतना तो पता चल चुक है गोल्ड यहां पर माइन हो रहा है और माइन शाफ्ट भी है लेट्सको गाइस अभी तो अपनी फुल मौज होने वाली है क्योंकि माइन शाफ्ट के ऑनर अब हम बनने वाले हैं और हमारे पास होने वाल है अनलिमिट गोल मतलम है पैसा एक सिकेनी बिग माफिय का भाई को कॉल कर रहा है यार वेट मैं अपनी गाड़ी ना पहले साइड में लगाता हूँ ये क्यों को कॉल कर रहा है मुझे वो भी इतने टाइम बाद इसको क्या काम पड़ेगा वेट इससे बात कर लेते हैं पहले अदरवाइस हम लोग बस कुछी देर में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फसने वाले हैं और आप लोग उस बंदे की फोटो देखके हरान हो जाओगे शाथ से आप लोग उन्हें इसको पहचानी लिया होगा इसको भूलो को कैसे इसी बंदे ने टायमेंड कसीनो ब्लास करवाया डगगन बोस को पकडवाया और अब यह में हमारी मूँ भांगी रकम भी देने वाला है बट अब आप लोग सोच रहोगे कि आकर यह बिग माफिय का भाई क्यों से मरवाना चाहता है तो पहली चीज यह जो पैसे हमें यह देने वाला है न यह खुद बिग माफिय के भाई से फ्रोड करके लाया और बिग माफिय के भाई को पता नहीं है कि डायमेंड कसीनो इसने ब्लास निकरा हमसे ही ब्लास करवाया और डग्गन बोस को भी पकड़ने वाले हम ही है बिग माफिक भाई को लगता है कि कोई ऐसा बंदा आ गया है जो उससे भी उपर है बठाँ मुझे भी ऐसा लग रहा है अगर हमने डग्गन बोस को इसके हाँ तो मरवा दिया न करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए बठाँ बिग माफिया भी जो टिप देता हुँ मैक्सिम्म टाइम सही होती है उसने से मारने के लिए बोला है तो शायद मारना ही इसको बेटर रहेगा बट अंदर चलते पहले और बाइक बाहर खड़ी करने की जुरूत नहीं है लेट्स को यह आगी बाइक अंदर खुल जा भाई पता नहीं है अभी हमें क्या करना चाहिए क्योंकि मुझे तो नहीं समझा रहा कि आकिरम लोग उस बंदे को कैसे मार सकते हैं जिस बंदे से हमें धेर सारा पैसा मिलने वाला है फिलाल अभी मैं अपनी बाइक ल कि नहीं जा पाएगा बठाए यहां मुझे अभी लेस्टर से बात करनी चाहिए यह फ्रैंक्लीन यहां पर क्या कर रहा है लास्ट टाइम तो हमने इसको बंद कर दिया था ना मार पिटके मैं लेस्टर से पूछ लेता हूं तो चलो गाइस अभी ना फिलाल मैंने लेस्टर उसे फ्रैंक्लीन को लेकर बात कर लिया है और यह कह रहा है कि कोई दिक्कत वाली बात नी है फ्रैंक्लीन हमारे साथ ही है हमारे ले काम करेगा बाकि हां मैंने इसको बिग माफिय के भाई वाली बात बता दी कि वो जो बंद है जिससे आज हमें पैसे लेने जाने है उस बं दगगन बॉस को उसके हवाले करने जाएंगे तब हम लोग डगगन बॉस की जैकेट में एक बॉम फिट कर देंगे और फिर उस बंदी से पैसे लेकर वापस आ जाएंगे और साथ ही डगगन बॉस की जैकेट में लगा बॉम ब्लास्ट कर देंगे जिससे डगगन बॉस तो म पजे मिलने के लिए बुलाया है तो भी फटा फट से नहीं एक बारी मैं उससे कॉल करके बोलता हूं कि हम लोग आज नहीं आ पाएंगे बट कहीं ऐसा नहीं हो कि इस कॉल के बाद उससे हमारे उपर डाउट हो जाए फिर बहुत बड़ी प्रोब्लम हो सकती है बटा फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं तो अगर आज रात को नहीं आ सकते तो कल सुबह आ जाना बट उसने एक वार्निंग दी है कि जब हम लोग उससे मिलने जाएंगे तो हमारे पास कोई वैपन नहीं होना चाहिए और खेर वैपन हमें लेकर भी कोई जाने है खेर यह है कि किड़ में बॉम लगाने के लिए और उसको एकदम सेफली उस तक पहुचाने के लिए हमें क्या क्या करना होगा ओकी गाइस तो लेस्टर कह रहा है कि प्लैन काफी ज़्यादा सिंपल है डगगन बोस को सही सलामत उस बंदे तक पहुचाने के लिए सबसे पहले हमें कैसी गाड़ी की जरुत है, जो गाड़ी पूरी बुलेट प्रोफ हो, ताकि बीच रास्ते में हमारा कोई एक्सिरेंट हो जाए, या फिर किसी से चोटी मोडी फाइट हो जाए, तो उस फाइट में डगण बॉस को कुछ भी ना हो, तो गाइस, अभी ना लेस्टर ने हमारे लिए एक बड़िया से टो ट्रक का जो गाड़ कर दिया है, जिसको लेकर मैं जाने वाला हूँ, यहां से सीधा स्क्रैप याड़ पे, और वहां से एक पुरानी खटारा कार लेकर आएंगे, और वो देकर आएंगे हम लोग बैनी को, ताकि वो उसकी बड़िया से मोडिफिकेशन करें, और उसकी मोडिफिकेशन हम लोग उसे साब से करवाएंगे, जिससे आपकी कार हमें चाहिए, वही आर्मर वाली ब्लाक विंडो, फिलाल फ्रैंकलिन भी गाड़ी में आकर बैट चुका है, और फ्रैंकलिन को इसलिए बुलाया है, ताकि छोटे मोटे कामों में हमारी हेल्प करवा दे, और में डे, में सकल के दिन, ये हमारे साथ जाने वाला है उस जगह पे, में लेस्टर हमारे साथ नहीं जाएगा, लेस्टर यहां से बैटके पूरा चेक करेगा कि कहीं वहाँ कोई गड़ बढ़ तो नहीं है, और हर एक चीज़ का काम लेस्टर अपने ल कर लो सेंटोस के लोते स्क्रैप याड पर पहुंचने वाला हूं, बस मुझे आगे वाले कट से अपनी गाड़ी को राइट मोड़ना है, ये मारे ड्रिफ्टो ट्रक से और हम लोग आगे हैं स्क्रैप याड पर वेड, मैं इस क्रैप याड नहीं, मैं गलती से कुढ़ा य लेकिन पूरे के पूरे लो सेंटोस का कबाड यहीं पर आकर इकठा होता है, हमें यहाँ पर एक से बढ़कर एक चीज मिल सकते हैं उत्तिरी भाई, ये कार किसकी खड़ी है, फुल माफिया कार खड़ी कर रहा है, खैर अभी मुझे एक गाड़ी का इंतिसाम करना है, जो ब इस अभी ना फिलाल मैं थोड़ा सा एक बारी आगे चल के देखता हूं, क्या पता यहाँ पर कोई ना कोई बड़िया सी गाड़ी खड़ी हो, जो कि अपने काम आजा है, और मैं इतनी जादा अच्छी एक्सपेक्टेशन के साथ आया था, यहाँ नीले के लिए गटिया सी वैन गड़ी है, जिसको देखके मेरा मन भर गया, फिलाल अभी पूरा का पूरा स्क्राप याड में चेक कर चुका हूं, घटिया घटिया टूटी फूटी गाड़ी मुझे बसी तर नजर आ रही है, एक बारी ना, यह सामने वाली साइड मैने अभी तक चेक नहीं करी है, जल्दी से पनी गाड़ी यहां पर लेकर चलता हूं और वेट, यहां पर तो तेरी भाई, यह कौन सी सूपर कारी दर आई भी है, एक सिकिन, यह मुझे पता नहीं क्यों फरारी, यह फरारी है, भाई साब, पता नहीं किसके फरारी है, पूरी ब्लास्ट हो गए होगी गाड़ी भी बहुत जादा बुरी हालत में है, बटा बैनी किस काम आएगा फिर, बैनी इस गाड़ी को च्छे से मोडिफाय कर देगा, फिर गाड़ी बिल्कुल ही चूरा हो रखी है, लेकिन कोई नहीं यार अभी अपने पास कोई option भी तो नहीं है, जल्दी से इस को उठाते हैं, और अपने tow truck में load कर आकर यहां से लेकर चलते हैं, मुझे इसकी payment तो करनी बढ़ेगी, अरे कोई इनके ले कौन सा, कबार है इनके ले free है, इसको उठा लेते हैं अभी जल्दी से, ओके अपना tow truck का जो है, फाइनली जाकर उससे connect हो गया और यह गाड़ी अ यहां से बाहर निकालना होगा, बढ़ा, बाहर निकालने से पहले मैं इसको थोड़ा सा लिफ्ट कर लेता हूँ, ताकि यह पूरे में scratch ना चोड़ती जाए, और वेट, मुझे अपने tow truck को ना यही से मोड़ना था, मैं एक काम करता हूँ भाई, उससे payment करी आता हूँ, पत बंदें अलगी संकी से है, लग रहा भी मार पीट देंगे, भाई, क्या है यह, कुछ का भी नहीं सीधा मारने लगे दो मिनिट में, फ्रेंकली इन बैट गया ना चल भाई, ठीक है, मैं फ्री में ही ले जा रहा हूँ, मैं अच्छा का सा पैसे देनी गया था, लड़ रहे ह करके मैंने अपने टो ट्रक को यहां से मोड के, इस गाड़ी को यहां से बाहर निकाल लिया है, सामने की तरफ में एक बंदा और खड़ा हो, बाई, मारी ओ, मैं पैसे देनी जा रहा था, तुम्हारी बंदों ने मना कर दिया कि ले जो, फ्री में ले जाओ, पैसे हमें चाह सारा की आखिरकारी यह गाड़ी कौन सी है, देखने में रेंज रोवर जैसी लग रही है, बठा, काफी जादा ठूटी-फूटी सी है, तो सही से समझ नहीं आ रहे है, और लेट्स गो, हम लोग पैनी की गिराज पर पहुच गया है, और बैनी ऑल्रेडी हमारा यहां पर व यह गाड़ी में बैठता हूं, और आप हम लोग नहीं जाने वाले हैं लेस्टर की हैकर फ्रेंड के पास, क्योंकि उससे हमें लेनी है बुलेट प्रूफ जैकेट, जो जैकेट हम लोग पैनाने वाले हैं, डगगन बॉस को, वो भी उसकी जैकेट के अंदर, ताकि कि किसी क देख के भी ना पता चले कि हम लोग ने से एक बॉम पेनारक है, जो बॉम पूरी गदर तभाई कर सकता है, कर अभी ज़्यादा बाते नहीं कर रही हैं, और मैं थोड़ा सा बातों ही बातों में गलत जा रहा हूं, मुझे इस डिरेक्शन में जाना है, जहां पर लेस्टर क का बेस है, ओके गाइस, तो यह हम लोग पहुचने वाले है, लेस्टर की हैकर फ्रेंड के सीक्रेट बेस पे, बस मुझे आगे से अपनी गाड़ी को राइट मोड़ना है, बठा मैं थोड़ा सा रास्ता कंफ्यूज होगे हूं कि इधर काफी सारे रेलवे ट्रैक है, बठा अभी जल्दी से पनी गाड़ी लेकर यही पर चलते हैं, और फड़ा फड़ से मैं इसको साइड में पार्क कर देता हूं, और यह गलते से थोड़ा मैंने, ठीक है, वे फ्रैंकलिन को यहीं पर गाड़ी में बैठ रहने देते हैं, और मैं जल्दी से अंदर जाके जाकिट बाहर ले आता हूं, तो चलो गाइस, अभी फिलाल मैं स्ट्रेलर के अंदर आ चुका हूं, बाकि आप लोग एक बार इस जगह को ध्यान से देखो, कि लस्टर की वो हैकर फ्रेंड ने इस जगह को कितने जादा बढ़िया तरीके से बना रखा है, कार रिपेरिंग से लेकर और वेपन क्राफ्टिंग तक, सब कुछ हो यहीं पर करती है, प्लस हैकिंग बगारा और रहना भेना भी, शायद से इसे ट्रक के अंदर है उसका, यह घड़ी यहां पर, और वेट, यह जो पीछे पढ़ा हुआ था, ओ तेरी, यही है गाइस, वो बाम जाकिट जो की लेस् ओए, ओके गाइस, तो अभी मेरी फिलाल उससे बात हो चुकी है, और इस टाइम वो चली गई है, बॉम का फाइनल सेट अप करने के लिए, मेंस बॉम को एक्टिवेट करने के लिए, कि आखिर वो जो बॉम है, वो कितने बज़े ब्लास्ट होने वाला है, फिलाल आप पर इसका ये वाला रूम देखो, कितना ज़्यादा डेंजरस सा है, मतलब चारो तरफ अलग अलग स्क्रीन लगी है, बाकि हाँ, मैंने इसको बोल दिया कि जो टाइम है, ये दस बज़े का होना चाहिए, क्योंकि उस बंदे ने हमें आठ बज़े मिलने के लिए बुलाया है, और आठ बज़े अगर हम लोग यहां से निकलेंगे, तो नो बज़े तक उसके पास पहुचेंगे, प्लस हमें वहां से वापिस बे आ जाना है, क्योंकि बॉम ब्लास्ट हुआ और हम लोग भी वहीं पर हुए, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, और तीसरी ची बाहर आच चुका हूँ ट्रेलर से, बट एक सेकिंड, जब मैं अंदर गया था, तो बहुत तीस धूप निकल रही थी, और अभी यह आदे घंटे में मौसन को क्या हो गया, पता है फिलाल अभी बहुत जादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि जैकेट हमें मिल चुकी है, गा बहुत बड़ा घर क्या, बहुत बड़ी बिल्डिंग भी खरी सकते हैं, फिलाल अभी बड़े सबने बात में देखेंगें, फिलाल अभी जल्दी से पॉस्ते हैं, लेस्टर के पास, क्योंकि मैं नहीं चाहता, यह प्लान कुछ भी करके फेल हो, जिस रस्तों से आया है, उ बहुत तेज बारिश होने वाली है, जैसा कि मैंने का था कि थोड़ी देर में लगता है, बहुत जोरो की बारिश होने वाली है, और यह देख लो बाई, क्या हाल हो चुका है हैं, फिलाल अभी जल्दी से हम लोग अपनी गाड़ी लेकर पहुचते हैं, लेस्टर के पास, और भाई, बारिश है से होने कि अगर मैंने गाड़ी तेज चलाई, तो फिर यह स्लिप होईगी, और मैं कहीं न कहीं जाके बहुत जादा बुरी तरह ठुकने वाला हूँ, और अल्रेडी में एक जगा ठुक चुका हूँ, पीछे वाली हैडलाइट ही आपको बता रही से राइट मोंड है, और और वेट, मैं शायद थोड़ा सा गलत नहीं आया हूँ, मैं आया सही हूँ, मैं आजकर ना पतली गलियों में गाड़ी चलाने की आदत जादा पड़ गी है, यह चुपने के चक्कर में, बढ़ा, फाइनली हम लोग पोच चुके हैं सीधा लेस्ट करा सकता है, डगगन बोस को भी मार सकता है, और साथ ही अपने दूसरे दुश्मन को भी खतम कर सकता है, वह वैसे वो दुश्मन नी है, वो दोस्त ही है, तो चलो गाइस, अभी फिलाल यह जो ब्रीफ केस है, मैंने इस टेबल पर रख दिया है, और डगगन बोस को प्यास लग रहे थी इसलिए लेस्टर ने उसको एक ड्रिंक पीने के लिए दिया है लेकिन उसने इस ड्रिंक में कुछ ऐसा मिला दिया है जिसको पीने के बाद डगण बॉस भियोश हो जाएगा और हम लोग उसको ये जैकेट पिना डालेंगे फिलाल डगण बॉस यहां पर बोला ना एक सिकिंड मुझे भी ऐसा लगा कि जैसे इसने भाई अभी ट्रैवर बोला यह वहाँ पर जाकर किसी से कॉल पर बात कर रहा है मुझे ना गाइस अभी इसका सीन बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा है फिलाल लेस्टर भी वहाँ पर गया और लेस्टर ने उसके हमारे साथ जाने वाला था डगन बोस को लेकर उस बंदे के पास अभी ना मुझे चलके लेस्टर से भी बात करनी होगी कि आखिरकार इसने फ्रैंक्लीन को क्यों मारा है मेरे को यह नहीं समझा रहा भाई उस बंदे को बुलाया है अपने काम के लिए फिलाल अभी इसने प को इने डगन बोस को भी हुश कर रहा था तो उसने इसकी वीडियो बना ली प्लस वहां पे जाके ट्रैवर को कॉल कर दिया कि डगन बोस हमारे पास है और आप लोग को तो मालूम है ना कि इस ताइम ट्रैवर हमारे लिए नहीं डगन बोस के लिए काम कर रहा है तो डगगन बोस को छुड़ा कर ले जाएगा जो कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए फिलाल अभी लेस्टर ने मुझे बोला कि तुम यहां से जाओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं इतनी जल्दी उसे नहीं पता चलने वाला क्योंकि फ्रैंक्लिन शाथसु से पूरी बात नहीं हेलो कि फिशल कैसे यह गाड़ी इतनी चाहता वेड यार एक बारी मैं दुबारा ट्राय करता हूं बता नहीं इस गाड़ी के टायर इतनी जादा स्लाइडी क्यों हो रहे हैं बाई लेट्स गो फिलाल अभी गाड़ी मैंने मोड दिये और आप लोगोंने देख लिए होगा इतने से में गाड़ी पूरी 180 डिफ्ट मार गए बाके हम मुझे मालू मैं किस टाइम पर रोड पूरे भीग रखे हैं इसलेए इसलाइड हो रहे हैं टायर से लेकिन इस गाड़ी के कुछ जादा ही स्लाइड हो रहे हैं बाकी गाड़ी हैं हमी तो चल लियार उनके दुनिय हो रहे हैं इतने स्लाइड लेट्स को फिलाल अभी लेस्टर ने मुझे बूला है कि यहां से मुझे सीथा अपने घर जाना है और कल सुभे साड़े 6 बजे करेक्ट लेस्टर के पास बोचना है वो गाड़ी लेकर जो कि हमने बैनी को मोडिफाय करने के लिए दी थी पूरी जाते है और विचारा फ्रैंक्लिन को कुछ जादा हो जाए बाग यार उसकी हरकते भी कुछ आसी रहते हैं मुझे तो समझी नहीं आ रहा कि आकरकार वो डगगन बोस के लिए काम क्यों कर रहा है खेर ठीक है अभी मैं घर पर आ चुका हूँ जल्दी से चलते हैं अंदर ब बाड़ी ऐसे कपड़े बैंते हैं कुछ वैसे अभी कपड़े बदनी की क्या जूरू होता है? जाना तो मैं कन सुछ जाते हैं हैस यार्मर को हमार को बहुत चलता हो सकता है ओल्राइट गाइस तो भी फिलाल मैंने आउटफिट पहन लिया है और इस पे वाली ग्लास कैसे लग रहे हैं मुझे कॉमेंट में जाके जरूर बताना भाई बिल्कुल ना थोड़ी आ कुछ जाद ही जेंटलमेन वाली लुक आ रही है माइकल की लेट्स को भी जल्दी से मैं आ चुका हो नीचे बैनी को मैंने फोन करके बोला था कि वो साड़ी ची बज़े मेरे घर पर पहुंच ओ तेरी भाई सब ये गाड़ी लेकर तो आ चुका है पर कुछ जादा ही खतरनाक तरीके से एंट्री नहीं कर वाई इसने पूरी क्या ड्रिफ्ट मारी है और गाड़ी देखो भाई इस बंदे ने एक नमबर मोडिफाय करी है यही चीज मर को चाहिए थी लेट्स को तो चल भाई भाई भारा फड़ा फट से गाड़ी भी लगए हाँ टेस्ट कर ली जाए क्योंकि भाई हम लोग इसके अंदर डगगन बॉस को लेकर जाने वाले है तो इस यह भी इसे बुलेट प्रूफ बना दिया है तो यह गाड़ी के टायर भी बुलेट प्रूफ है यानि अभी हमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली वैसे एक दिक्कत आजाएगी अगर मैं इन वैपन्स को लेकर वहाँ चले जाओंगा फिलाल अभी जल्दी से घर में चलत उस बंदे नहीं बोला है कि हमें वहाँ पर बिना किसी वैपन के आना है लेट्स गो फिलाल जल्दी से गाड़ी में बैठते हैं बैनी अपना खुद घर चले जाएगा अभी जल्दी से इस गाड़ी को लेकर चलते हैं सीथा लेस्टर के पास उ तेरी भाई यह गाड़ी फुली आर्मड का रहे है लेट्स को जल्दी से पोस्टे हैं लेस्टर के पास ओके गाइस तो फाइनली मैं अपनी गाड़ी को लेकर उस लोकेशन पर पहुचने वाला हूं जहां से मुझे डगण बॉस को अपनी गाड़ी में पिक करना है और इसको लेकर जाना है उस आइ होती है बॉम लेस्टर ने इसकी जैकेट में लगा दिया हमें बस वहां से पैसे लेने हैं और निकलने के बाद बॉम ब्लास कर देना है लेट्स को वैसे गाइस अभी जिस जगह पे मैं डगण बॉस को लेकर जा रहा हो ना वो जगह सची में बहुत जादा दूर है आप ल वाली बात है कि गाड़ी में पीछे बैठे बंदे की जैकेट में लगावा बॉम अगर बाइचांस में लेट होता हूं तो करेक्ट दस बजे बॉम ब्लास हो जाएगा और अपने लेने के देने पड़ जेंगे स्कीम है इसकी गोली किसे वेट यह यह ट्रैवर है क्या होना बहुत ही जादा गलत सीन हो जाएगा ट्रैवर हाथ दोके मारे पीछे पड़ चुका उसको लग रहा है मैं सामने चला नहीं उसको अच्छे से महलूम है कि मैंने अपनी गाड़ी राइट मोड़ी है वेट मुझे अभी जल्दी से जल्दी करके कही ना कहीं तो चुप पर पहुचाना है जहां पर ट्रैवर ना आप है मुझे उसकी गाड़ी सामने तो नजर आ रही है वह बहुत चला रहा है अपनी बाइक और वह कुछ सेकंड में यहां पर पहुच पहुचता चोड़ो भाई पहुच भी के मेरे बोलने से पहले आजारा है इधर आतीरी एसी कितर से वेट अब इसके बहुत तगडी टककर मारने वाला हो मैं इसकी बाइक पे ऐसी टककर मारूंगा कि बाइक समेथी सीधा नीचे गिरने वाला है अभी रुक जाओ आगे से म मेरे गानी उल्टा मेरे को ऐसा लग रहा कि मार के जाएगा अपने पास कोई भी गन नहीं है बहुत ज्यादा गलस सीन हो सकता है अपनी गाड़ी जैसे तैसे करके मैंने वहां से निकाल लिया किसी सेफ किसी सीक्रेट लोकेशन पर लेकर चलता हूं जहां पर यह बिलकुल ना आप है वैसे अब इन अच्छी बात तो यह है कि यह एक बहुत ही बढ़िया स्यूवी है जो कि अच्छे से ओफ रोड वाले एरिया पे भी चल पा रही है बट मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे ट्रैवर अभी भी मेरे पीछे आ गया है गाड़ी पलड ओ यार वो यहां पर भी अपनी भाइक लेकर आ गया भाई भागो इसने मुझे बहुती गलत वाला फसाल यह जगा पर एक तुछ जगा भी ऐसी है ना मैं छुप तो सकता हूं इससे बट थोड़ा सा टाइम चाहिए यार मतलब यह तुरंती भाग कर आ जा रहा है मेरे करना होगा भाई अगर ट्रैवर ने मुझे भी देख लिया ना बहुत गलत सीन हो सकता है लेकिना शायद से भी तक तो यहां से चला गया होगा ओल्रेडी गाडी यार इतनी बुरी तरा आगे से ठुक चुकी है इतनी जादा पाउरफुल कार होने के बाद भी इतनी बुरी उडाने ही वालो हूँ अब बोल बेटा फालतू गाइस देखो भी ना मुझे कुछ नहीं समझा रहा कि मुझे क्या करना चाहिए मेरा बिलकुल मैंनी है कि मैं ट्रैवर के ओपर अपनी ये गाडी चड़ा के से मार डालो बठा अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो याग या ये कहां से आया बाई है लो ये ट्रैवर ने पक्का इन लोग को भी बता रहा होगा डगन बोस के गार्स कुछ नहीं आपर पहले से लगा रहा था गाइस तिखो भी ना मुझे जल्दी से जल्दी लेस्टर को कॉल करना चाहिए वरना मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे ये लोग मुझे सही में मारी डालेंगे फिलाल ट्रैवर ट्रैवर गाड़ी लेके चलागे वेट मुझे उसका पीछा करना होगा वे है तो बे तुमारी एसी कि तैसी मुझे आजा पहले तू आजा ते तेरा मैं सर फाट दूँगे दरा पहांस की गाड़ी चलीगी यार वाहा चानी पढ़िए फिलाल सामने से एक ट्रेन आ रही है मुझे जांप मार के साइड गिर चुका वैसे अभी ट्रैवर ज्यादा दूर ने गया होगा अगर मैं यह वाली ट्रैवर तक जल्द से जल्द पहुँच जाऊंगा लेट्स को गाइस अभी ना फिलाल जल्दी से लोग जादा आगे तक जा पायोंगे फिलाल सामने मुझे एक बंदा बैठा वो नजर आ रहा है और इसके पास तो काफी सारी वैपन्स में तीरी एसी की तसी निकल यहां से अपने पास अभी बहुत सारे वैपन्स का जुगार हो चुका है लेकिन यह बंदा भाई मुझे मुझे ऐसा लग रहा है पैसकी निकल यहां सो तू मारेगा गया में मोटे चलती रही एसी की तसी फिलाल अभी मैंने इसको मारके डाउन कर दिया है यहां पर बहुत सारे वैपन्स पड़े हैं यह भी मैं आ के लेता हूं ओके गाइस तो फाइनली मैं ट्रेन के एंजिन तक पहुँच चुका हूं बस अब मुझे इस एंजिन में जाना है और फटा फट से इसे हाई जाक करके इसकी स्पीड बढ़ानी है लेट्स को अभी इसकी स्पीड चल रही है 45, 46, 47, 48 बढ़ हां इसको मैं बहुत जादा तेज करने वाला हूं क्योंकि मुझे कुछ भी करके अ कुछ नहीं है वेपन अपने पास आ गए अभी मैं ट्रैवर को रोक सकता हूं और वेट एक सेकेंड आप लोग एक बार ही राइट साइड में ध्यान से देखो ही जो ब्लाक कलर की कार जा रही है ये तो अपनी कार है और ट्रैवर इसी में है शाद से गाड़ी ज्यादा ते पर ट्रैवर को भी रोकना चाहिए ने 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 चलती ट्रैवर को दूँगा तो बहुत ज्यादा रिस्क वाली बात है एक काम करता हूं ट्रैवर अभी बस यहीं पर आने वाला है और मुझे कुछ ऐसा इंतजाम करकर रखना है लेट्स को अभी मैं ट्रैवर से उतर सकता हू क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ट्रैवर अपनी गाड़ी लेकर यहीं कहीं से जाने वाला है खैर उसकी गाड़ी सामने से आगे मुझे ऊपर न ले एवर रो मुझे देख लेगा गाइस तो ट्रैवर अभी बस अपनी गाड़ी लेकर यहां पर आने ही वाला है मुझे उस व बॉम मैंने ब्लास कर दिया है और मैं यही कहने जा रहा था कि मैं 100% sure हूँ इन बॉम से गाड़ी तो ब्लास नहीं होगी बट जो बॉम का effect है ना वो यह लोग नहीं जेल पाएंगे और जैसा कि मैंने सूचा था वैसी हुआ ट्रावर भाई उसका जो हैड है वो स्टेरिंग म गाड़ी से बाहर निकालते हैं फाइनली भाई अभी हमारे हाथ आगया मैं इसको यहीं बीच रोड में छोड़ने वाला एंबुलेंस इस उठा कर ले जाएगी मुझे ना अपनी गाड़ी को लेकर अभी जल्दी से जल्दी उस लोकेशन पर पहुचना होगा जहां पर उन मेरे को लग रहा है कुछ तो बहुत गलत होने वाला है कि अभी मैं उस जगा कि काफी जदा पास आ चुका हूं ओकी गाइस तो फाइनली मैं अपनी गाड़ी लेकर उस लोकेशन पर पहुचने वाला हूं जहां पर रिच मैन के बॉड़ी गाड़ समय पिक करने आए वे हैं लेट्स को भाई साब यहां तक पहुचने में कितना टाइम लग गया हटजा भी तरे रैप्टा बजा दूगा मैं सही बता रहा हूं इतना जादा गुस्सा आ रहा है ना लेट्स को चल्दी से भी गाड़ी से उतरते हैं गॉन्स मैं वैपन्स को लेकर आगा वेट वेट व लोगो ना चल तीरी ऐसी किता से उट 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 फट से गन मेरे पास है नहीं मैंने रख दिया है भी गन वरना तेरे मैं बजा भी देता फिलाल आप लोग यहां पर देख पा रहे हो इन लोगों ने हमारी लिए तकड़ी सी गाड़ अब हो उदर का जा रहा है रस इन लोगों की आर्मी की है जो की हमारे पीछे पीछे आने वाली है बाकी हां रिचमैन ने हमारी लिए यह लग्जिरी यॉट बेजिया है जिसमें डगन बॉस आगे वाली साइड पर बैट चुका है पीछे हम बैट गए है और यह बंदा इसी के तुरू हमें उसके आईले लेट हुए ना मैं पानी में कूछ जाँगो क्योंकि डगन बॉस का बॉम ब्लास्ट हो जाएगा तो बस जल्दी से पुचा दे अपना सारा काम होई जाना है बाकी सब ओके है और राइट गाइस तो फाइनली हम लोग इस याट में बैट कर उसके आईलेंड पर पहुचने होगा बड़ा सा नहीं है इसने यहां पर अपना लग्जिरी मेंशन बनाया हुआ है जहां पर हम लोग फाइनली पहुच चुके हैं वैसे सबसे बड़ी प्रोब्लम वाली बात है कि अपने पास सिर्फ और सिर्फ दस से पंदरा मिनट है मुझे जल्दी से उससे पैसे लेक बाइबा डगगन खेर अब तो उसकी गोली से मर या फिर अपने बॉम से मर मरने तो यह वाला ही है फिलाले भी जल्दी से मुझे अंदर चलना होगा अभी तो शाथ से 10 मिनटी बचे होंगे मुझे इससे पैसे चीए और यहां से फटा फट से निकलना है निकलना है कहां प उमारी लिए बहुत कुछ है कहीं हमें पागल ना बना दे पता चला घर जाके इसके अंदर नकली नोट नकली गोल्ड नकली डामेंड निकलने है फिलाला भी उससे फरक नहीं पड़ता पहले अपनी जान बचानी है पान से चे मिनट के अंदर वो जो बॉम है वो आनी है मैं यॉट से वापिस नहीं जाने वाला जब मैं यहां पर आरता मैं इदर एक हैलिकॉप्टर देख लिया था लेक्स को इसी के हैलिकॉप्टर को चुराके भी भागता हों कोई मुझे रोकने वाला है क्या ही रोक लेंगे वाई पांसे चे मिनट में ये सब खुदी बंद होते रहेंगे जितनी जल्दी दूर जाओंगा उतना ही ज़्यादा मैं से रह पाऊंगा लेट्स को तो चलो गाइस अभी फिलाल मैं उस जगह से काफी ज़्यादा दूर आ चुका हूं टाइम भी पूरे करेक्ट दस बजने वाले हैं ओ भाई साहब यह कितना ज़्य चाप से निकल लेते हैं और वापिस से लोस एंटोस बिग माफिय के भाई को और लेस्टर को यह गूर्ड नियूस जल्दी से जल्दी पहुचा आनी है फ्रैंक्लिन और ट्रैवर को भी पकड़ कर सबक सिखाने हैं कि पता नियार वो इतनी जल्दी दूसरों बंदियों के स फड़ा फट से इस वीडियो को जाके लाइक करना इस वीडियो पर इम करते हैं 1.5 मिलियन लाइक के लिए तो सबी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा की गोल कम्प्लेट कर दो जो भी चैनल पी नियू है चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कॉमेंट्स में जाके जिरू बताना किया आपको ये वीडियो कैसी लगी और हां वो जो में गोल्द मायं मे ली है उसका में क्या करना चाहिए वह भी कॉमेंट्स में जाके जिरू बताना बाकी आज किस वीडियो मे इतने आई अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़व, बाई! इत में मुड़ब याय लाठक कर दो कर दंद भेंटे कि ए्स रही करald कि अधिख वphy छ्वयोधा है कि अधिए खञे प्स्क रहत रहते हैं सिस्वड़ में मिषश रख लुज़